Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे L and T Larsen and Toubro limited के एनालिसिस करेंगे और देखेंगे आने वाले नेक्स्ट वीक में प्लस मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तब किस तरीके से ये अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रह सकते हैं। तो पिछले कुछ दिनों में एक दो दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था क्योंकि मैं बाहर था। और अभी अगर आज के दिन का यहाँ पे मोमेंटम देखेंगे पिछले दो दिनों का, यहाँ पे हम लोग को एक रिवर्सल नज़र आ रहा होगा। अब ये यहाँ पे एक एग्जैक्टली डब्लू टाइप पैटर्न बनाता हुआ हम लोगों को नज़र आ रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे 3400 के ऊपर ये निकलता है तो ये W type pattern daily time में बन जाएगा और ये इतना जितना यहाँ पे एक रेंज बना रखा है डब्लू टाइप पैटर्न का, उतना आराम से हम लोग को ये टारगेट दे, दे देगा आने वाले समय में, ठीक है। तो हम इसके बाद 3520 तक का एक टारगेट यहाँ पे लेके चलेंगे। तो अभी आज के दिन का भी क्लोजिंग हम लोगों को सही मिला है। अगर हम लोग यहाँ पे उसके पहले का थोड़ा सा प्राइस एक्शन पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे सेलिंग ज़रूर था, लेकिन जो बाइंग कैंडल था ये थोड़े से यहाँ पे स्ट्रांग नज़र आ रहे होंगे आपको। और जैसा कि आज के दिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोमेंटम नहीं मिला है, एक रेजिस्टेंस के पास क्या मिला है, एक हॉल्ट है, ठीक है। रेजिस्टेंस के पास हॉल्ट है, छोटा कैंडल है, ये बहुत सही होता है। अगर इसके बाद ये यहाँ से ब्रेक करता है तो यहाँ पे देखेंगे दो चार बार यहाँ पे कोशिश हो रखी है, तो यहाँ पे थोड़ा तेज़ी से ऊपर इन लेवल्स को आके ये टच कर सकता है जो कि 3450 के आसपास का हो है, ठीक है। अब हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं और वीकली टाइम फ्रेम पे देखते हैं क्या सिनारियो क्रिएट हुआ है। अगर वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो एग्जैक्टली दो तीन कैंडल एक ही जगह ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। दो तीन वीक से हम लोग एक ही जगह यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। आप सभी को मैंने पहले ही बताया था कि जब ये नीचे गिरता है तो यहाँ पे दो तीन कैंडल इस तरीके से बनाता है, उसके बाद रिवर्स हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे भी नीचे गिरा, उसके बाद रिवर्स हो गया, तो इसका ऐसा ही यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न रहता है। जो इसमें डरावने वाली बात थी वो थी मंथली टाइम फ्रेम की क्लोजिंग। जैसा कि हमने बात किया था कि पिछले कुछ मंथ से अगर हम लोग यहाँ से जब से ये जर्नी स्टार्ट किया है अपने किसी भी मंथ में, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक अपने किसी भी मंथ में इसने अपने पिछले मंथ का लो ब्रेक नहीं किया है, लेकिन ये फर्स्ट टाइम था जब इसने जैन मंथ का जो लो है उसको ब्रेक किया और यहाँ पे नीचे आ गया था। तभी हमने बात किया था अगर यहाँ इसको ब्रेक करता है तो थोड़ा सा इसको ऊपर जाने में भी टाइम लग सकता है, ठीक है। तो इसके पहले भी यहाँ पे दो वीक यहाँ पे इनसाइड कैंडल बनाया है और यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बनाया, उसके पहले तीन चार महीने एक ही रेंज में ट्रेड किया था, ठीक है। तो अब ये ब्रेकआउट देने के बाद फिर से यहाँ पे टॉप पे एक अच्छा यहाँ पे रैली करने के बाद फिर से ऐसा ही सिचुएशन क्रिएट हो रहा है। तो अभी जब तक ये यहाँ पे देखेंगे, जैसा वीकली टाइम फ्रेम पे बिल्कुल इस तरीके का एक कैंडल बना था, इसकी बॉडी यहाँ पे थी और यहाँ पे एक रेड कैंडल बना था, उसकी बॉडी यहाँ पे थी। तो हमने क्या बात किया था, जब तक लो और हाई इसका ब्रेक नहीं हो जाता तब तक हम लोग कोई भी डिसीजन नहीं लेंगे, राइट। यहाँ पे ऐसा ही कुछ सिनारियो हम लोग को daily time monthly time frame पे देखने को मिल रहा है। अगर ये अपना हाई यहाँ पे ब्रेक करता है तो हो सकता है कि यहाँ पे एक रेंज बन जाए और इस रेंज से जब ये ऊपर या नीचे निकलेगा तब ये और बड़ा टारगेट हम लोग को दिखाएगा और लंबे समय का वो टारगेट होगा जो कि हम आने वाले मंथ के लास्ट में डिस्कस करेंगे।
वीकली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न है और वीकली टाइम फ्रेम पे कहीं ना कहीं हम लोगों को एक यहाँ पे ये नीचे आया, नीचे आके फिर से ऊपर जाने की कोशिश किया, फिर से यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे भी डब्लू टाइप पैटर्न देखने को मिल रहा है, डेली टाइम फ्रेम पे भी है और वीकली टाइम फ्रेम पे भी है, डबल हम लोग का यहाँ पे कंफर्मेशन हो रहा है। तो यहाँ से अगर ये अपना हाई अभी मतलब ये जो डब्लू टाइप पैटर्न का ये जो हाई है अगर ये ब्रेक करता है, ये कैंडल अगर अपना हाई ब्रेक करता है यहाँ पे, तो हम लोग को एक अच्छा खासा ऊपर की ओर पुल देखने को मिल सकता है। एंड हो सकता है ये दोनों कैंडल के जो आसपास के लेवल है नीचे के, जो कि लगभग लगभग thirty five hundred thirty forty के आसपास है, इन लेवल्स को आके ये फिर हम लोगों को एज ए टारगेट दिखा सकता है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग को रेजिस्टेंस मिल सकता है एंड अगेन यहाँ पे फिर प्राइस एक्शन पैटर्न बनेगा, उसके हिसाब से हम लोग ऐसे देखेंगे। और नीचे की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो नीचे अभी हम लोग को इन दोनों कैंडल से आपको पता चल रहा होगा, ठीक है, हम लोग को साफ नज़र आ रहा है यहाँ पे भी बायर्स हैं और इस कैंडल पे भी बायर्स हैं, दोनों कैंडल्स पे बायर दिख रहे हैं, तो हम लोग अभी नीचे की बातें नहीं करेंगे। हाँ, कोई यहाँ पे पैनिक सिनारियो क्रिएट होता है, किसी वजह से बहुत तेज़ी से सेलिंग आने लगता है, तो उस सिनारियो में देखेंगे ये दोनों कैंडल पे मोमेंटम कहीं नहीं हुआ है और बायर्स यहाँ पे स्ट्रांग हुआ हैं। ऐसे सिनारियो में अगर नेगेटिव कोई सिनारियो क्रिएट होता है और ब्रेक होता है तो हम लोगों को नीचे के ज़्यादा नीचे के लेवल देखने को मिल सकते हैं, लेकिन ऐसा सिनारियो होने की प्रॉबिलिटी बहुत कम है, लेकिन यहाँ ऊपर जाने की प्रॉबिलिटी यहाँ पे हाई नज़र आ रही है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चलेंगे और मंडे की अगर हम लोग बात करेंगे तो अगर हम लोग मंडे की बात करेंगे तो हमने क्या बताया था आपको, ये लेवल हमने दिए हुए थे 3278 ब्रेक करेगा, 3251 का टारगेट देखने को मिल सकता है। और ये लेवल है जहां से इसको रिवर्स होना चाहिए, बिकॉज ये क्या है, यहाँ पे ये गैप क्रिएट किया था, तो हम सभी को पता है एक गैप सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह हमारे लिए काम करता है, राइट। तो यहाँ पे एक फर्स्ट टाइम आया और ये सेकंड टाइम आया था। अगर ये फिर से इसी लेवल के आसपास आता है तो इसे नीचे वाले जो सपोर्ट है इसके ब्रेक होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी एंड उस सिनारियो में ये ब्रेक कर जाएगा। लेकिन ये थर्ड टाइम था, यहाँ से अच्छा खासा रिवर्सल हो गया और यही ऐसा लेवल था जहाँ से ये रिवर्स हो सकता था, राइट। अब हम लोगों को क्या देखना है, पहले ही मैंने आपको बताया था कि जब ये यहाँ पे इस तरीके से बना रहा था, हो सकता है कि ये इस तरीके से एक यहाँ पे साइकिल बनाए और एक चैनल पैटर्न बनाए और उसके बाद इसके अंदर ट्रेड करे। अभी चैनल पैटर्न में हम लोगों को क्या नज़र आ रहा है, ठीक है, अभी इस चैनल पैटर्न में हम लोगों को नज़र आ रहा है कि 3400 से अगेन हम लोग को एक रिवर्सल मिला है, ठीक है। कितने से रिवर्सल मिला है, तो 3400 से अगेन हम लोग को रिवर्सल मिला है। अभी यहाँ पे ब्रेकआउट कहाँ पे दिया है, 3360 के आसपास का ब्रेकआउट मिला है हम लोगों को। तो इसे जिस तरीके से नीचे आ रहा है, अगर यहीं पे फ्लैट ओपनिंग होती है, ठीक है, 3380 के आसपास हम लोग मान लेते हैं, अगर फ्लैट ओपनिंग होती है उसके बाद ये हाई निकलता है, तो ये जितना यहाँ पे रेंज बन रखा है 3280 से लेके 3400 रुपीज़, मतलब 120 रुपीज़ का जो रेंज बन रखा है, हम ऊपर प्लॉट करेंगे तो जैसा कि वीकली टाइम फ्रेम पे हम 350 3530 के आसपास का लेवल बात कर रहे थे, वही हम लोग का टारगेट निकल के आएगा, ठीक है। तो टेक्निकली हमारा टारगेट भी सही निकल के आ रहा है यहाँ पे। तो अगर यहाँ पे ऐसा रिवर्सल होता है, क्योंकि ये देखिए ये ब्रेकआउट लेवल है, यहाँ पे दो तीन बार ऑलरेडी आके इसने कोशिश भी कर लिया है, अगेन यहाँ से ब्रेक करता है, तो यहाँ से अगर रिवर्स होता है, ये इस तरीके से आया है, यहाँ से रिवर्स होता है, तो हमारे पास यहाँ पे दो एसएल लगाने के प्लेस है। तो जब भी एसएल लगाने के प्लेस हम लोग को मिल जाते हैं तो यहाँ पे बायर्स जल्दी कॉन्फिडेंस में यहाँ पे एंटर होता है, ब्रेकआउट होते हैं, क्योंकि ये उसके पास रिस्क इतना देने को और प्रॉफिट लेने को ज़्यादा है, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे एंट्री हो सकती है और एक बार जैसे ही यहाँ पे ये अपने लगभग लगभग थर्टी फोर हंड्रेड टेन के आसपास का लेवल निकालेगा तो थोड़ा सा ज़्यादा हम लोग को एक, एक ऊपर की ओर पुल नज़र आएगा। क्यों? क्योंकि लोगों का एसएल होगा जो सेल करके बैठे होंगे वो हिट्स होंगे, तो ये ऊपर की ओर नज़र आएगा और लगभग लगभग थर्टी फोर हंड्रेड फिफ्टी तक का हम लोगों को ये टारगेट दिखा सकता है, ठीक है, जो कि अभी के टारगेट से बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है, ठीक है, यहाँ पे अचीवेबल टारगेट है, वो मिल सकता है। नीचे की बात करते हैं, अगर ये जाके हाई ब्रेक ही नहीं करता, यहीं पे ओपन होने के बाद डायरेक्ट नीचे आता है तो डायरेक्ट नीचे नहीं आया, क्योंकि ये जो बायर्स इसको ऊपर की ओर लेके गए हैं ये यहाँ पे इसको सपोर्ट करेंगे, ठीक है। एंड जब सपोर्ट करेंगे तो ये पहला सपोर्ट जो होगा हमारे लिए थर्टी थ्री हंड्रेड सिक्सटी के आसपास का है, जो उसके बाद का और इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो थर्टी थ्री हंड्रेड फोर्टी के आसपास है। इन दोनों सपोर्ट के आसपास आने के बाद यहाँ पे पुल बैक मिलेगा और इसको फिर से ब्रेक करता है तब यहाँ पुल बैक मिलेगा। एंड इस थर्टी थ्री हंड्रेड फोर्टी को ब्रेक करने के लिए यहाँ पे हो सकता है ब्रेक करके ऊपर निकल जाए, एक दो कैंडल यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा, दो तीन कैंडल, उसके बाद ही इसे ब्रेक करेगा, अदरवाइज इसको ब्रेक नहीं करेगा, राइट। और गैप डाउन ओपनिंग होती है ऐसे सिनारियो में नीचे सपोर्ट है, ऊपर यहाँ पे रेजिस्टेंस है, दोनों यहाँ पे वीक होते हुए नजर आ रहे हैं, तो जिस ओर भी निकलेगा उस ओर हम लोग अपने डिसीजन ले सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, पसंद आ रही होगी तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी डिसीजन लें उसके पहले एक बार खुद के एनालिसिस ज़रूर करें। Thank you for watching this video.